हेलो विद्यार्थियों, LV Classes की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस लेक्चर में Physics का चैप्टर नंबर सेवन यानी कि प्रत्यावर्ती धारा, इसके बारे में आपको यहाँ पर बताया जाएगा। तो इसमें सबसे पहला टॉपिक आप पढ़ेंगे दिष्ट धारा। दिष्ट धारा जिससे बोलते हैं डायरेक्ट करंट, और शॉर्ट में इसे लिखा जाता है डी सी यानी कि डायरेक्ट करंट। और इसी प्रकार से आपको दूसरा टॉपिक भी पढ़ना है जो कि चैप्टर का नाम भी है, यानी कि प्रत्यावर्ती धारा। प्रत्यावर्ती धारा जिसे बोला जाता है Alternating current, और शॉर्ट में लिखते हैं ए सी। इस प्रकार से आपने ए सी और डी सी सुना होगा। तो सबसे पहले आप इसे ग्राफ के माध्यम से जो है समझ लीजिए। तो ग्राफ के लिए ध्यान दीजिए, मान लीजिए ये यहाँ पर एक्स अक्ष है और इस प्रकार से ये यहाँ पर वाई अक्ष। तो यहाँ पर जो एक्स अक्ष है इस दिशा में हम लोग प्रदर्शित करेंगे समय, यानी कि जब भी इधर बढ़ेगा आपका ग्राफ इसका मतलब समय बढ़ रहा है, और जब भी इस तरफ कोई चीज़ बढ़ेगी तो इधर आपको लेना है धारा, यानी कि यहाँ पर क्या बढ़ेगी, धारा। तो अब ध्यान दीजिए, जब यहाँ पर धारा और समय के बीच ग्राफ खींचा जाता है तो एक सरल रेखा प्राप्त होती है इस प्रकार से। इसका मतलब ये है कि जैसे जैसे आप इधर आगे की ओर जाएंगे इसका मतलब समय बढ़ रहा है, और जब आप ऊपर की ओर जाएंगे तो इसका मतलब धारा बढ़ रही है, नीचे की ओर आएंगे तो इसका मतलब धारा घट रही है। तो उसी प्रकार से ध्यान दीजिए, यहाँ पर ये एक सरल रेखा प्राप्त हो रही है, इसका मतलब ध्यान दीजिए समय तो बढ़ रहा है लेकिन जो धारा का मान है ना तो बढ़ रहा है और ना ही घट रहा है, यानी कि जो धारा का मान होता है ये समय के साथ स्थिर रहता है। तो ये आप लोग याद रखिएगा कि वह धारा जिसका परिमाण जो है समय के साथ स्थिर रहता है, ऐसी धारा को हम लोग बोलते हैं दिष्ट धारा, यानी कि डीसी। तो ये आप लोग यहाँ पर याद रखेंगे। तो आप इसके बारे में बता सकते हैं कि वह धारा, धारा जिसका परिमाण, जिसका परिमाण समय के साथ, समय के साथ स्थिर रहता है, समय के साथ स्थिर रहता है, ऐसी धारा को, धारा को दिष्ट धारा कहते हैं, दिष्ट धारा कहते हैं। तो ये आप लोग याद रखिएगा। और इस धारा की आवृत्ति जो होती है वो शून्य होती है। इसके अलावा ये धारा जो है बैटरी अथवा सेल से प्राप्त होती है। तो ये भी आप बता सकते हैं कि दिष्ट धारा, दिष्ट धारा की आवृत्ति, आवृत्ति शून्य होती है, शून्य होती है। यह धारा बैटरी अथवा सेल से प्राप्त होती है, सेल से प्राप्त होती है। तो ये पॉइंट आप लोग याद रखिएगा कि ये धारा जो है समय के साथ स्थिर रहती है, यानी कि इसका मान ना तो बढ़ता है और ना ही घटता है। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर प्रत्यावर्ती धारा। अब इसका आप ग्राफ ध्यान दीजिए, तो यहाँ पर मान लीजिए ये हो गया एक्स अक्ष। अब इसके बाद ध्यान दीजिए इधर हम लोग मान लेते हैं ये है वाई अक्ष। तो यहाँ पर भी एक्स अक्ष की दिशा में प्रदर्शित किया जाएगा समय को और वाई अक्ष की दिशा में प्रदर्शित किया जाएगा धारा को। तो जब यहाँ पर धारा और समय के बीच ग्राफ बनाया जाता है तो यहाँ पर ध्यान दीजिए वो इस प्रकार से प्राप्त होता है, ऐसे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें हुआ क्या, ध्यान दीजिए आगे जाने पर यानी कि जब इस तरफ बढ़ेगा तो इसका मतलब समय बढ़ रहा है, और जब भी यहाँ पर ग्राफ ऊपर जाएगा तो इसका मतलब धारा बढ़ रही है, और जब नीचे जाएगा तो इसका मतलब यहाँ पर धारा घट रही है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए इस जगह से धारा जब प्रारंभ हुई तो पहले यहाँ पर ध्यान दीजिए ऊपर गया धारा का मान, फिर घटने लगा, इस प्रकार से यहाँ पर ही नीचे आ गया, और फिर घटने के बाद यहाँ पर ध्यान दीजिए फिर उसी बिंदु पर आ गया जहाँ से ये स्टार्ट हुआ था। अब इसके बाद फिर से इसी प्रकार से इसका ग्राफ ऊपर जाएगा और फिर उसके बाद नीचे जाएगा, यानी कि इसमें धारा जो है यहाँ पर इसका जो परिमाण है वो एक निश्चित क्रम में यहाँ पर बढ़ता है, याद रखिएगा। जैसे कि यहाँ पर ध्यान दीजिए पहले यहाँ से धारा उत्पन्न हुई, इसके बाद इसका मान घटता चला गया, यहाँ पर आ गया। अब फिर यहाँ से धारा उत्पन्न होगी, फिर यहाँ पर इसका मान बढ़ेगा, फिर घटेगा। यानी कि आप बता सकते हैं कि वह धारा जो एक निश्चित समयांतराल पश्चात, यानी कि जो एक निश्चित समय के बाद जो है पुनः उसी परिमाण और दिशा के साथ उत्पन्न हो जाती है। क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले इसका मान यहाँ पर ये क्या था, शून्य, यहाँ से बढ़ना शुरू हुई, उसी प्रकार से यहाँ पर मान क्या है शून्य, फिर यहाँ से बढ़ना शुरू होगा। तो उसी परिमाण और इसके अलावा यहाँ पर आप बता सकते हैं उसी दिशा में उत्पन्न हो जाती है। तो ऐसी धारा को हम लोग बोलते हैं यहाँ पर प्रत्यावर्ती धारा। यानी कि आप बता सकते हैं इसमें कि वह धारा, वह धारा जो एक निश्चित समयांतराल पश्चात, एक निश्चित समयांतराल, एक निश्चित समयांतराल पश्चात पुनः उसी परिमाण, पुनः उसी परिमाण तथा उसी दिशा के साथ, उसी दिशा के साथ उत्पन्न हो जाती है, उत्पन्न हो जाती है, ऐसी धारा को धारा को प्रत्यावर्ती धारा कहते हैं। प्रत्यावर्ती धारा कहते हैं। तो ये पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। डीसी में जो धारा होती है उसका परिमाण जो है वो समय के साथ नहीं बदलता है, स्थिर रहता है। लेकिन जो प्रत्यावर्ती यानी कि जो एसी है ये जो है एक निश्चित समयांतराल पश्चात जो है पुनः उसी परिमाण और दिशा के साथ प्रकट हो जाती है, यानी कि उत्पन्न हो जाती है। तो अब आप चाहें तो यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, अब आप लोग यहाँ पर पढ़ेंगे प्रेरित विद्युत वाहक बल अथवा प्रेरित वोल्टेज और इसके अलावा प्रत्यावर्ती धारा की उत्पत्ति। तो इसके लिए ध्यान दीजिए, मान लीजिए एक समान चुंबकीय क्षेत्र में जो है कोई कुंडली जो है वो घूम रही है। इस प्रकार से ये यहाँ पर एक कुंडली हो गई जो कि चुंबकीय क्षेत्र में जो है अपने अक्ष के परितः घूम रही है। इस प्रकार से यहाँ पर इसे लटकाया गया है और ये जो है मान लीजिए इस प्रकार से यहाँ पर घूर्णन कर रही है। इस पर खींचा गया अभिलंब आप मान लीजिए एन एन डैश इस प्रकार से हो गया। तो चुंबकीय क्षेत्र में घूम रही है, इसलिए इसमें चुंबकीय बल रेखाएं आप इस प्रकार से प्रदर्शित कर दीजिए। ये यहाँ पर चुंबकीय बल रेखाएं हो जाएंगी, इसे आप लिख सकते हैं इस प्रकार से। तो अब ध्यान दीजिए, मान लीजिए यहाँ पर इस कुंडली पर खींचा गया अभिलंब और चुंबकीय बल रेखाएं जो हैं इनके बीच का कोण क्या है, थीटा है। इस प्रकार से यहाँ पर ये आप मान लीजिए थीटा, यहाँ पर घूम रही है तो कोणीय वेग मान लीजिए ओमेगा, इस प्रकार से ये हो गया। तो अब ध्यान दीजिए, मान लीजिए यहाँ पर जो कुंडली है इसमें फेरों की संख्या आप मान लीजिए कैपिटल एन है। तो सबसे पहले आप मान लीजिए यहाँ पर कि माना कुंडली में कुंडली में फेरों की संख्या फेरों की संख्या कैपिटल एन है, तो किसी क्षण तो किसी क्षण टी पर, क्षण का मतलब यहाँ पर समय से है, किसी क्षण टी पर कुंडली से बद्ध कुंडली से बद्ध कुल चुंबकीय फ्लक्स कुल चुंबकीय फ्लक्स। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए कुल चुंबकीय फ्लक्स की बात हुई है, तो चुंबकीय फ्लक्स को हम लोग लिखेंगे फाई बी से। इसका फार्मूला होता है N B A cos theta, इतना हो जाएगा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, आपको ये फार्मूला पता होना चाहिए। फार्मूला ये होता है थीटा बराबर ओमेगा टी, इतना होता है, थीटा बराबर ओमेगा टी। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जो फाई बी दिया गया था एन बी ए कॉस, यहाँ पर जो थीटा है इसकी जगह पर आप ये वाला मान रख दीजिए ओमेगा टी, तो ये इतना हो जाएगा। अब यहाँ पर इसका जो है आप अवकलन करेंगे टी के सापेक्ष, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं differentiation with respect to T, यानी कि टी के सापेक्ष आपको इसका अवकलन करना है। तो यहाँ पर हो जाएगा फिर डी फाई बी और बट्टे में हो जाएगा डी टी, इस प्रकार से इतना हो जाएगा बराबर। यहाँ पर इसका अवकलन नहीं होगा, बी का अवकलन नहीं होगा, ए का अवकलन नहीं होगा, तो यहाँ पर आप लिखेंगे डी बाई डी टी और यहाँ पर हो जाएगा कॉस ओमेगा टी, इसका यहाँ पर अवकलन होगा। तो अब अवकलन के लिए आपको यहाँ पर फार्मूला पता होना चाहिए, तो इसके लिए ध्यान दीजिए पर फार्मूला क्या है। फार्मूला ये होता है d by d x cos n x बराबर होता है minus n sine n x. ये फार्मूला है अवकलन का। अगर कहीं पर कॉस और इसके साथ कोई वैल्यू दी गई है फिर एक्स है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए एक्स के सापेक्ष इसका अवकलन हुआ है, इसलिए यहाँ पर ये आया है एन साइन एन एक्स और यहाँ पर माइनस लग गया। लेकिन आप यहाँ पर जो अवकलन कर रहे हैं वो टी के सापेक्ष कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर लिखा गया है डी टी। तो अब ध्यान दीजिए, यानी कि जब आप यहाँ पर इसका अवकलन करेंगे तो ये हो जाएगा डी फाई बी बटे डी टी बराबर यहाँ पर आ जाएगा एन बी ए। जब आप इसका अवकलन करेंगे इसके अनुसार तो ध्यान दीजिए माइनस आएगा, यहाँ पर आप माइनस लगा दीजिए। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर ये एन था तो यहाँ पर आगे एन आया था, उसी प्रकार से यहाँ पर ओमेगा है तो यहाँ पर आ जाएगा ओमेगा। इसके बाद ये बदल जाएगा साइन में, तो यहाँ पर आप लिखेंगे साइन ओमेगा टी, क्योंकि यहाँ पर एन एक्स था तो यहाँ पर एन एक्स आया था, उसी प्रकार से यहाँ पर ओमेगा टी है तो यहाँ पर आ जाएगा ओमेगा टी। तो ये यहाँ पर इतना आ गया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर डी फाई बी बटे डी टी, ये आपको पता चल गया। अब आप ज्ञात करेंगे यहाँ पर प्रेरित विद्युत वाहक बल, जो कि आपको ज्ञात करना है। तो अब आप यहाँ पर लिखेंगे कि अब कुंडली से बद्ध कुंडली से बद्ध प्रेरित विद्युत वाहक बल, प्रेरित विद्युत वाहक बल, तो प्रेरित विद्युत वाहक बल, इसका फार्मूला होता है ई बराबर माइनस डी फाई बी बटे डी टी, इतना होता है। तो ये हो जाएगा फिर ई बराबर, ध्यान दीजिए डी फाई बी बटे डी टी, इसका मान यहाँ पर ये ज्ञात किया गया है। तो इसका जब मान रखेंगे आप यहाँ पर तो ये भी माइनस में है, तो ये माइनस और ये माइनस मिलके तो प्लस हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर आएगा फिर N B A omega sine omega T, इस प्रकार से ये इतना आ जाएगा। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर ये जो आया है इससे आप मान लीजिए समीकरण नंबर एक। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, अगर मान लीजिए साइन का मान अधिकतम हो, आप यहाँ पर लिखेंगे कि यदि साइन ओमेगा टी मैक्सिमम, यानी कि इसका मान अगर अधिकतम है तो उस समय ई का मान भी क्या होगा, अधिकतम होगा। तो ई क्या हो जाएगा आपका, मैक्सिमम हो जाएगा। अगर यहाँ पर जो साइन ओमेगा टी दिया गया, अगर इसकी वैल्यू मैक्सिमम यानी कि अधिकतम है, तो इसका मान अधिकतम होने पर ई यानी कि विद्युत वाहक बल का मान भी अधिकतम हो जाएगा। तो आपको ये पता होना चाहिए कि साइन में अधिकतम मान क्या होता है। तो आप यहाँ पर लिखेंगे अतः साइन ओमेगा टी बराबर आप यहाँ पर यूज़ करेंगे वन, क्योंकि साइन का जो अधिकतम मान होता है वो वन होता है, यानी कि वन जो है वो साइन में सबसे बड़ा मान होता है, तो अधिकतम मान क्या हो जाएगा, वन। तो इस स्थिति में जो आपका ई है ये भी उच्च होगा, क्योंकि बताया गया जब इसका आप अधिकतम मान यूज़ करेंगे तो ये भी क्या होगा, अधिकतम हो जाएगा। तो ई की अधिकतम मान को हम लोग बोलते हैं ई नॉट, और इससे बोला जाता है शिखर मान, यानी कि प्रेरित विद्युत वाहक बल का उच्च मान। तो यहाँ पर जिस समय साइन ओमेगा टी का मान वन होगा यानी कि अधिकतम होगा, उस समय ई का मान क्या हो जाएगा, फिर ई नॉट, क्योंकि ये भी अधिकतम हो जाएगा। तो जब आप यहाँ पर मान रखेंगे इसमें, तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर ये हो जाएगा ई बराबर, यहाँ पर ध्यान दीजिए एन बी ए ओमेगा इतना दिया गया। तो अब ध्यान दीजिए ई का मान कितना हो जाएगा, ई नॉट. तो यहाँ पर अब आप लिखेंगे ई नॉट कब होगा, जब साइन ओमेगा टी वन हो जाए, इसका मतलब ये आ जाएगा फिर एन बी ए ओमेगा, इसकी जगह पर आप यूज़ करेंगे वन, यानी कि ई नॉट बराबर एन बी ए ओमेगा इतना आ गया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, अब आप यहाँ पर लिखेंगे समीकरण वन से, अब आपको समीकरण वन यूज़ करना है। तो ध्यान दीजिए यहाँ पर दिया गया है ई, यहाँ पर आप लिख दीजिए ई बराबर, यहाँ पर ध्यान दीजिए जो ये दिया गया है एन बी ए ओमेगा, इसके बराबर आपने ज्ञात किया है एन बी ए ओमेगा, इसके बराबर क्या है ई नॉट, तो इसकी जगह पर आप लिखेंगे ई नॉट इस प्रकार से, और फिर आगे आ जाएगा यहाँ पर साइन ओमेगा टी, इस प्रकार से। तो ये यहाँ पर जो है प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान आ जाएगा, ये यहाँ पर जो है प्रेरित विद्युत वाहक बल ज्ञात हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, अब आप यहाँ पर लिखेंगे कि यदि कुंडली का प्रतिरोध कैपिटल आर है तो प्रेरित धारा, यानी कि अगर प्रतिरोध आर है तो उस समय जो धारा होगी उसका फॉर्मूला होता है आई बराबर ई बटे आर, इतना होता है। तो अब ध्यान दीजिए, आई बराबर ई का मान आपने ज्ञात किया ही है, तो यहाँ पर आप लिखेंगे ई नॉट, इसके बाद हो जाएगा साइन ओमेगा टी बटे में दिया गया है आर, इतना। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, आपको समझना है, अभी आपको बताया गया कि आई बराबर होता है ई बटे आर, तो इसका मतलब आई नॉट बराबर ई नॉट बटे आर आ जाएगा। क्यों ऐसा हुआ, ध्यान दीजिए, क्योंकि जब आप यहाँ पर ई यानी कि जो प्रेरित विद्युत वाहक बल है, जब आप इसका उच्च मान यहाँ पर यूज करेंगे तो फिर धारा का भी मान अधिकतम हो जाएगा। इसलिए यहाँ पर जब आप ई नॉट यूज करेंगे तो यहाँ पर आई के जगह पर क्या लग जाएगा, आई नॉट. फार्मूला सेम यही है यहाँ पर भी, केवल ई की जगह पर ई नॉट, जब इसका उच्च मान यूज करेंगे तो यहाँ पर धारा का भी अधिकतम मान प्राप्त हो जाएगा। तो इसी प्रकार यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये जो आया है इसका मतलब ये हो जाएगा फिर आई बराबर इसकी जगह पर आप क्या लिख सकते हैं, इसके अनुसार आ जाएगा आई नॉट साइन ओमेगा टी, इस प्रकार से। तो ये यहाँ पर जो है प्रत्यावर्ती धारा का मान हो जाएगा। इस प्रकार से आप बता सकते हैं कि जहां आई नॉट एसी का शिखर मान, शिखर मान, एसी का मतलब प्रत्यावर्ती धारा का शिखर मान यानी कि उच्च मान। अब आगे आपको लिख देना है इसी प्रकार, जैसे कि आपने यहाँ पर प्रत्यावर्ती धारा का शिखर मान ज्ञात किया है, उसी प्रकार से अगर वोल्टेज का ज्ञात करना हो तो फिर ध्यान दीजिए इसे आप किस प्रकार लिखेंगे, वी, यहाँ पर आई था तो वी आ जाएगा, बराबर यहाँ पर आई नॉट है तो यहाँ पर आ जाएगा वी नॉट, इसके आगे दिया गया है साइन ओमेगा टी। इस प्रकार से यहाँ पर आप प्रत्यावर्ती वोल्टेज ज्ञात कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपको शिखर मान ज्ञात करना होगा तो यही चीज़ यहाँ पर बट्टे में आ जाएगी। इसीलिए ध्यान दीजिए यहाँ पर लिखा गया था प्रेरित विद्युत वाहक बल, जो कि ये ज्ञात हो गया है। इसके अलावा प्रत्यावर्ती वोल्टेज ये हो जाएगा आपका। इसके अलावा प्रत्यावर्ती धारा ये ज्ञात हो गई। तो इस प्रकार आप यहाँ पर तीनों ज्ञात कर सकते हैं। तो अब आप चाहे तो यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो बाकी के टॉपिक मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।